हेलो एन वेलकम फ्रेंट्स आज बहुत ही अच्छा सा बढ़िया सा ब्रेट का रेसिपी बनने वाला है जो की इंस्टेंट बनने वाला है ना तो गेस जलाना परेगा ना तो कुक करना परेगा ना तो बहुत सारे सामान की जरूरत है ना कोई जंजट है ब्रेद में जरासा पानी छिरक लीजे इससे ब्रेड और भी सोप्ट हो जाता है और जब एक ग्लास लीजे असे राउंने सेप का इड्ली इस तरह कहां सेफ होता है उस तरह से निकाल लीजिए पानी ची रखने से क्या होगा ब्रेट दोनों बिल्कुल चीपक जाएंगे बहुत अच्छे तरह से ग्लास के अलावा आप लोग कोई कटोड़ा ले सकते हैं किसी डब्बे का ढखन ले सकते हैं जो भी आपके पास हो अगर किसी को भूख लगी हो या तो फिर ब्रेट से कुछ अलग ट्राई करना चाह रहे हैं तो यह रेसिपी को जरूर ट्राई करें पहले से ही एक पैन में वन स्पून मस्टर्ड नोयल में जराशा मस्टर सीट्स ड्राई रेट चिली और कुछ कई लिप्स को आप जरा साब हून लेजिए उसके बाद इडली के उपर डाल कर सर्प करें अगर वीडियो अच्छा लए तो लाइक शेयर कमेंट और सब्सक्राइब जरूर करें मैं इसे सर्प कर रही हूं कोकोनट मिंट और कोरेंडर लिप्स की चटनी के साथ अगर कोई चाहे तो आप लोग टोमाटो सॉस के साथ भी सर्प कर सकते हैं बहुत ही बनने के बाद बह प्रिंड आप लोग जरूर करें बनाएं और मुझे कमेंट कर के बताएं की रेसीपी काहसा लगा अप जरूर मुझे बताएं कमेंट करके यह रेसीपी बच्चे बढरे सभी को बहुत पसंद आते हैं और बहुत ही जल्स बनने वाला इे रेसीपी हैं थांक यू पर वाचिंग इस वीडियो